ट्यूलिप का फूल बसंत ऋतु के मौसम में खिलता है, लेकिन राज्य वन संरक्षक अनुसंधान haldwani ने ट्यूलिप को राज्य में उगाने का प्रयोग किया और इस प्रयोग के सफल नतीजे भी सामने आए हैं। आपको बता दें कि ट्यूलिप के रंग बिरंगे फूलों की ये तस्वीरें haldwani वन अनुसंधान केंद्र की हैं। उम्मीद की जा रही है कि ट्यूलिप का फूल अब उत्तराखंड में भी छटा बिखेरेगा। वन विभाग के शोध में haldwani और मुनस्यारी में प्रयोग नब्बे फ़ीसदी सफल रहा है। haldwani में ट्यूलिप पर पाँच रंग के फूल खिले हैं। करीब 1500 से 2500 मीटर की ऊंचाई पर पाए जाने वाले इस फूल के haldwani जैसे अपेक्षाकृत गर्म वातावरण वाले स्थान में खिलने से वन महकमा खासा उत्साहित है और उसने अब वहाँ ट्यूलिप गार्डन बनाने की योजना भी बनाई है, ताकि यह यूरोप की तर्ज पर पर्यटकों के आकर्षण का केंद्र बन सके। अधिकारियों के मुताबिक अभी तक केवल देश में जम्मू-कश्मीर में ही ट्यूलिप अपनी छटा बिखेर रहा है, लेकिन अब उत्तराखंड में भी इसका प्रयोग सफल रहा है और वो इसे उगाने वाला दूसरा राज्य बन गया है। वन अनुसंधान केंद्र haldwani ने नीदरलैंड से ट्यूलिप के करीब 300 बल्ब मंगवाए, जिसके बाद नवंबर में इन्हें अनुसंधान वृत्त की मुनस्यारी और haldwani की नर्सरियों में लगाया गया।
ट्यूलिप का हमने दो जगह ट्रायल किया है, haldwani में और मुंशियारी में, और haldwani में काफ़ी अच्छा रिजल्ट आया। जर्मिनेशन तो दोनों जगह 90 परसेंट से ज़्यादा रहा, लेकिन haldwani में काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हुई है और मुंशियारी में भी ग्रोथ हो रही है। हमको उम्मीद है वहाँ पे भी जल्दी फ्लावरिंग होगी। और ये प्रोजेक्ट एक सफल रहा अभी तक, हमारा एक छोटे लेवल का ट्रायल था और फिर हम कोशिश करेंगे कि अगले साल से अगर हमको ज़मीन उपलब्ध होती है कि एक छोटे स्तर पे haldwani या मुंशियारी या दोनों जगहों पे एक ट्यूलिप गार्डन जो है डेवलप कर सकें।
वन अनुसंधान केंद्र में ट्यूलिप अगले साल से आम जनता को भी उपलब्ध हो सकेगा। इसके अलावा यहाँ एक सर्वधर्म वाटिका भी बनाई गई है, जिसमें सभी धर्मों से जुड़े पेड़ पौधे लगाए जा रहे हैं। इनमें औषधीय और अन्य दूसरे पौधे भी शामिल हैं। इसके अलावा उन पौधों को भी संरक्षित करने का प्रयास किया जाएगा जो विलुप्ति की कगार पर हैं।
हमने हमारे कंजर्वेटर सर के निर्देशन पे कुछ बल्ब बाहर से मंगाए गए हैं, उनको हमने यहाँ पर इस साल फ्लावरिंग कराया है। लगभग नब्बे प्रतिशत हमको सफलता मिली है। आने वाले फ्यूचर में हम एक ट्यूलिप गार्डन यहाँ haldwani में और दो, एक तो मुनस्यारी में और एक यहाँ नैनीताल के पास सड़ियाताल में बनाने का हमारा प्रस्ताव है।
पब्लिक को भी देंगे ट्यूलिप?
बिल्कुल आम पब्लिक को भी हम ट्यूलिप के लिए व्यवस्था करेंगे, क्योंकि इस, अभी तो हमारा शोध के रूप में इस साल हमने काम किया है, अगले साल से निश्चित तौर पर हम इसको पब्लिक से जोड़ेंगे।
आपको बता दें कि haldwani में ट्यूलिप पर किया प्रयोग सफल रहा है। उम्मीद है कि अगले साल से ट्यूलिप बड़े पैमाने पर haldwani और मुनस्यारी में खिलेंगे, जो उत्तराखंड में पर्यटन के लिहाज से एक नई योजना होगी और इसके परिणाम से निश्चित रूप से राज्य में पर्यटन को बढ़ावा देना है। पंजाब केसरी टीवी के लिए haldwani से तारा जोशी की रिपोर्ट।